बच्चों, अगर किसी भी काम के लिए कोई मिशन बना लिया जाता है तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है डिसिप्लिन, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है रेगुलरिटी, उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट बात होती है कंसंट्रेशन, और इससे भी सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात होती है प्रैक्टिस। बार बार प्रैक्टिस करना, भले ही आप किसी भी फील्ड की बात कर लें, आप अपने स्टडी पर्पस की बात कर लें। क्यों? क्योंकि स्टडीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, हर कार्य इंपॉर्टेंट है, पर हर कार्य के साथ आपकी ये जो शिक्षा है ये है बहुत ज़रूरी है। So if we are discussing about studies then you will concentrate on reading, writing, learning and doing more and more practice. हम बात करें अगर डांस की तो हम क्या देखते हैं, डांस के लिए भी आपको उतना ही कंसंट्रेशन, उतना ही डिसिप्लिन, उतना ही प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है। हम स्पोर्ट्स की बात कर ले बच्चों, जो ओलंपिक में मात्र पाँच मिनट में निशाना साधने का गेम है, उस गेम के लिए आप ये सोचो कि आ, उसमें जो खिलाड़ी खेल रहा है उस खिलाड़ी ने पीछे कितने सालों तक इस पाँच मिनट के लिए प्रैक्टिस की होगी। तो यही कंसंट्रेशन, यही प्रैक्टिस, यही जो अपनी प्रोसेस है यह बार बार अगर की जाती है, डिसिप्लिन में रह के की जाती है, तभी बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आती है। हम बात करें अगर कुमुदनी लखिया मैम की, हमारी एसेस्ट की, तो हम यही चीज़ इनमें नोटिस करते हैं कि from the early age her mother recognise that she would perform a good dance. और इसके लिए उन्होंने क्या किया, इसके लिए उन्होंने इनके लिए गुरु की व्यवस्था कर दी जो इनको बहुत अच्छा डांस परफॉर्म करवा दे। स्टार्टिंग में इनकी इच्छा नहीं थी बिल्कुल भी। When she came into the college in agriculture college Lahore, तो क्या होता है, इनके फादर भी चाहते हैं कि yes you will do agricultural in the field of agriculture, so you will get a better job. इन्होंने डिग्री भी ली एग्रीकल्चरल uh, उसमें फील्ड में, लेकिन हम क्या देखते हैं बच्चों कि इनका इतना अच्छा प्रैक्टिस नहीं हुआ, whether any reason from that इनकी जॉब नहीं लग पाई। और जॉब नहीं लग पाने के साथ साथ इनकी मदर जो है वो इन पे बराबर फोकस कर रही थी। आ, उन्होंने क्या किया, इनके जो गुरु हैं राम गोपाल गुरु को इनकी डांस की प्रैक्टिस के लिए लाहौर ही भेज दिया ताकि कुमुदनी मैम की डांस प्रैक्टिस ना रुके। और उसका रिजल्ट यह रहा कि राम गोपाल सर बहुत ही डिसिप्लिन वाले इंसान थे, उनको हर चीज़ time to time in a manner, systematic manner चाहिए थी, और वही चीज़ उन्होंने कराई। और हम क्या देखते हैं, कुमुदनी लखिया मैम ने बहुत अच्छा परफॉर्म करने की, डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ डांस की जो प्रैक्टिस की थी उसको एक प्लेटफॉर्म पे ये लेके आई। स्टार्टिंग में सोलो डांस के रूप में कथक डांस को लिया जाता था, बट इन्होंने क्या किया, इन्होंने institute of dance and music खोला जो कि नाइनटीन सिक्सटी सेवन में ओपन किया गया था। कहाँ पे बच्चों?
अहमदाबाद गुजरात के अंदर। तो वहां पे इन्होंने ये खोला, प्लस इन्होंने क्या किया, Traditional stories and contemporary story lines, इनको इंक्लूड करते हुए एक नया सिस्टम डांस का, कथक डांस का नया सिस्टम ईजाद किया। एंड हम अगर बात करें कि इनका सबसे बड़ा बात था कि ये solo dance, Kathak solo dance से इन्होंने एक नया एक्सपेरिमेंट करके ग्रुप कथक डांसर का बनाया और ग्रुप परफॉर्मेंसेस देना शुरू किया, और यह यहाँ पे इनकी पहचान का सबसे बड़ा मुद्दा बना। हम इनके अवार्ड्स की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि इनको कई सारे अवार्ड से सम्मानित किया गया, जिसमें पद्मश्री, पद्म भूषण, नागरिक सम्मान, साहित्य अकादमी अवार्ड, एक्स वाई जेड, बहुत सारे अवार्ड्स हैं, जिसमें से कुछ एक ही हमने आपको श्रृंखला बताई थी। हम अगर आपको बात करते हैं ऐसे की, हमारा ये जो ऐसे है इसकी, तो हमने आपको इसकी समरी भी बताई थी कि कैसे माँ ने इनको इंसिस्ट किया था कि that you will perform a better dance, और इसके लिए उन्होंने इनके कैलिबर की पहचान की थी और एनी टाइम इनको इंसिस्ट करती रहती थी। इनके गुरु की प्रैक्टिस इनकी मदर ने छुटने नहीं दी थी। तो कहीं ना कहीं it's okay in the starting she didn't know that कि मुझे करना ही चाहिए, वो उतना इंटरेस्ट भी नहीं लेती थी। But after all, after not getting job in any field, उन्होंने क्या किया, वापस एक बार रामगोपाल गुरु से एक बार उनकी भेंट हुई थी और वहाँ पे रामगोपाल गुरु के साथ ही उनके सानिध्य में ही इन्होंने वापस काम शुरू किया। तो बच्चों यह तो थी हमारी समरी, यह तो थी हमारी मैम की बात। अब हम अगर बात करें हमारे ऐसे रीडिंग की, तो आज हम हमारे सेकंड पार्ट में ऐसे रीडिंग लेके आए हैं Bridges की। तो आप भी अपनी अपनी बुक्स ओपन कर ले, क्योंकि ऐसे रीडिंग के साथ साथ हम वर्ड मीनिंग्स की भी श्रृंखला आपके लिए लेके आते हैं, ताकि आप जो है चैप्टर रीडिंग के साथ साथ इन्हें नोट डाउन करते रहें। So ready with Bindu? Okay, let's start. If my younger self could see me now, she would be incredulous. Incredulous का मतलब होता है बच्चों अनबिलीविंग, अविश्वसनीय। बोले कि मैं बचपन में अगर आप मुझे देखते हैं तो मैं अनबिलीवेबल थी, मेरे पे विश्वास नहीं हो सकता था that I would work in the field of dance और decipher and translate dance for my own comprehension. हम बात करते हैं इनकी, तो इनका स्टार्टिंग से ही कहीं कोई इंटरेस्ट नहीं था। किसका बच्चों? हमारी ऑथर जो है, लेखिका जो है, एसेस्ट जो है कुमुदनी लखिया मैम का। तो ये अपनी ही बात यहाँ पे हमें बता रही हैं कि स्टार्टिंग में इनका कोई ऐसा इंटरेस्ट नहीं था और इनको डांस परफॉर्मेंस के लिए करना एक अविश्वसनीय बात थी। बट हम क्या देखते हैं, इन्होंने डांस के फील्ड में ही काम किया और decipher, decipher means to succeed in reading or understanding something that is not clear.
इन्होंने डांस के लिए इतना गूढ़ अध्ययन कर लिया कि हर कोई लोगों के लिए तो ये बिलीव वाली बात भी नहीं थी। बट हम क्या देखते हैं, इन्होंने अपने हिसाब से comprehension, comprehension means the ability to understand, अपने हिसाब से समझने की क्षमता तक की योग्यता के साथ इस चीज़ को, किसको बच्चों, डांस की परफॉर्मेंस की प्रैक्टिस को समझने का काम किया है। Call it choreography if you wish, would have been unbelievable. आप इसे कोरियोग्राफी भी कह सकते हैं बच्चों, अनबिलीवेबल है, आपकी इच्छा है, आप इसे कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन कुमुदनी लखिया मैम कहती है कि मेरे लिए स्टार्टिंग में अविश्वसनीय था, but practice makes man perfect. यह जो कहावत है यह गलत नहीं है बच्चों। तो इसी कहावत को इन्होंने चरितार्थ करके दिखाया कथक डांसर के रूप में। In this respect I am particularly envious of dancers who claim that they were born to dance. और इसके लिए क्या हुआ, कई जो डांसर्स हैं वो कहते हैं कि हमारा तो जन्म ही डांस करने के लिए हुआ है। ऐसा इन्होंने कभी नहीं कहा कि मैं जो हूँ डांस करना चाहती थी। It's only by the insistence of her mother. Mother insist करती थी इनको कि you will dance because you have that much of calibre. तो यहाँ पे ये चीज़ इनके लिए बहुत ही अमेजिंग हो जाती है कि जो इनके पर्टिकुलरली डांसर्स होते हैं वो कहीं ना कहीं इनसे एनवी रखते हैं। Imply that it was clearly laid out for them from the beginning. उनके लिए स्टार्टिंग से ही इस सब चीज़ों को लाया गया था। I must say I find this assertion dubious. It is rarely that easy. Assertion, assertion it means a statement that says in which you believe strongly, दावा करना। Dubious, dubious it means not sure of certain. हम क्या देखते हैं, डांस परफॉर्मेंस की बात करते हुए कुमुदनी लखिया मैम अपने बारे में कहती हैं कि I must say, मैंने ऐसा दावा नहीं किया, मैं कोई संदिग्ध चीज़ को लेके नहीं बैठी थी, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इजी है। It is rarely that easy, ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा इजी है, ऐसा कहना गलत है। रेयरली ही मैं ऐसा कह पाती हूँ। To dance means to struggle. इनके हिसाब से क्या है परफॉर्मेंस डांस की, ये कुमुदनी लखिया मैम कहते हैं डांस it means struggle, संघर्ष करना। I believe it is the same in any discipline because discipline itself is a struggle. और इसके पीछे सबसे बड़ा रीजन भी बता रही है कि डांस परफॉर्म करने के लिए पहली कंडीशन क्या होती है, डिसिप्लिन में रहना। और डिसिप्लिन में रहना भी तो अपने आप में बहुत बड़ा स्ट्रगल है। क्यों? क्योंकि Itself, discipline itself is a struggle. हर कोई बच्चा इस चीज़ को नहीं समझ पाता है बच्चों, तो आपकी ड्यूटी है कि आप इसका जो आ, मतलब है उसको ग्रेसअप करें, whether in the field of dance और whether in the field of reading और sports. Okay, I believe I was not simply born to dance. Starting में कुमुदनी मैम कहती हैं कि मेरा जन्म डांस के लिए हुआ है, ऐसा मैं बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती हूँ। I was born to live, मेरा तो जन्म जिंदा रहने के लिए हुआ है। And now as the patchwork of my life comes into clear focus, I can see clear bridges between my life experiences and my work in dance. लेकिन क्या हुआ कि ज़िंदगी में जो अलग अलग पैच वर्क हुए, it mean ज़िंदगी में जो इनके उतार चढ़ाव हुए, हम कहते हैं ना कि सड़क टूट जाती है तो उसकी मरम्मत की जाती है, अलग अलग पैचेस उसके जो है उनको कवरअप करके उसे भरा जाता है। तो यहाँ पे जो सड़क है वह है कुमुदनी मैडम की खुद की पर्सनल लाइफ। तो पर्सनल लाइफ के लिए इनका क्लियरर फोकस था, परंतु हम क्या देखते हैं, इन्होंने एक ब्रिज बना लिया था। किस किस के बीच में बच्चों? इनकी लाइफ एक्सपीरियंसेस के रूप में और इनका जो डांस के ऊपर वर्क किया गया उनके बीच में ब्रिज। हमारा ऐसे का नाम क्या है बच्चों? हमारा ऐसे का नाम भी तो Bridges ही है। तो ये ब्रिज बना दिया गया। In all truth, as a child I never did want to dance. और सबसे बड़ा सच क्या है, हमने समरी में भी इसे आपको बताया था बच्चों। सबसे बड़ा सच है कि जब वो बचपन से डांस करना ही नहीं चाह रही थी, उनका कोई इच्छा नहीं था कि she will perform dance. It was forced upon me by a doting mother and a silent father. और यह डांस करना इनके लिए कैसे पॉसिबल हुआ बच्चों? इनकी जो मदर है बहुत ही डॉटिंग मदर, it means अपने बच्चे पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करती थी। फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, इनके जो फादर है, कुमुदनी लखिया मैम के फादर हैं, वो साइलेंट रहते थे। इनकी मदर ने जो भी कह दिया it's okay, he was agree on that time. तो हम क्या देखते हैं, मदर का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा था और मदर की इच्छा थी कि जो बच्ची है वह डांस में अपना कैलिबर शो करे, और इसी के लिए क्या करती थी वो वो इनको डांस की अलग अलग प्रैक्टिसेस के लिए तैयार करती रहती थी। My father probably kept his peace to avoid argument. और फादर के साइलेंट मोड पे रहने का रीज़न भी बताया जा रहा है कि इनके फादर जो है वो किसी भी तरह का फैमिली में आर्ग्यूमेंट नहीं चाहते थे, इसीलिए वो क्या करते थे, साइलेंट मोड पे रहते थे। और यह साइलेंट मोड एक तरह से हम कह सकते हैं सहमति होती है किसी भी काम के लिए।
From the beginning my lessons took place under trying conditions. जब हम इनके स्टार्टिंग पॉइंट की बात करते हैं, डांस की बात करते हैं, तो हम क्या कहते हैं कि स्टार्टिंग में तो सिर्फ ट्राइंग कंडीशंस ही चल रही थी डांस के लिए, सिर्फ इनको कोशिशें करवाई जा रही थी। Though I believe that the conditions were more trying for my mother than for me. एक और इनका बात निकल के आती है ऐसे में, ये कहती है कि मेरी जो मदर है वो इन कंडीशंस को अपने ऊपर तो इम्प्लीमेंट करवाती थी, मेरे पर भी करवाते थे। It means dance की जो प्रैक्टिस है उस डांस की प्रैक्टिस को मदर तो करती ही करती थी, लेकिन इनको भी फोर्सफुली कह दे, इंसिस्टली कह दे, इनकी मदर इनको भी डांस के लिए प्रैक्टिस ज़रूर करवाती थी। She travelled in local overcrowded trains to dance class with an unwilling child tired from a whole day at school. अब हम इनके बचपन की बात देखते हैं, कुमुदनी लखिया मैम का बचपन जो है उसकी बात करते हैं हम, तो हम क्या देखते हैं कि बहुत ही भरी हुई ट्रेन जो होती है, किससे भरी हुई, पब्लिक से भरी हुई, बहुत सारी भीड़ उसमें जनता की होती है। उस भीड़ भरी ट्रेन में इनको अपनी म्यूज़िक क्लास के लिए, डांस क्लास के लिए जाना पड़ता था। और वह डांस क्लास भी कब होती थी, इनके स्कूल के अलावा भी पूरे दिन इनका स्कूल से ये वैसे ही थकी हुई आती थी। फिर इनकी मदर इंसिस्ट करती थी कि भैया कुछ प्रोफेशनल भी तो होना चाहिए, आपके पास में सिर्फ स्टडी पर्पज से ही डिग्री नहीं होना चाहिए, आपके पास में कुछ और भी एंटरटेनिंग कह दें हम, या फिर हम ये कह दें वोकेशनल, तो वो चीज़ इनके लिए बहुत ज़रूरी हो गई थी। It's okay, ये बहुत ज़्यादा थक जाती थी इन सब चीज़ों से। She waited a whole hour in the not so clean ante room of my guru's house. हम क्या देखते हैं, इनकी गुरु का जो, जो घर है वो ठीक है, not so clean, इतना सुंदर भी नहीं, इतना साफ सुथरा भी नहीं था। और हम क्या देखते हैं कि जो गुरु के हाउस के लिए इनको जाना पड़ता था, वहाँ पे ये कई टाइम इनको पूरा पूरा घंटा इंतज़ार करना पड़ता था। And then endure the same journey back. और वहाँ पे प्रैक्टिस करती थी, अपने गुरु के घर प्रैक्टिस करती थी, और गुरु के घर प्रैक्टिस करने के बाद में वही जर्नी दोबारा होती है। वही जर्नी का मतलब क्या है बच्चों, यहाँ पे वही भीड़ भरी train, yes, crowded train is there, and in that train she travelled back to her home. This was in Bombay and my first dance lessons were with Guru Sundar Prasad, who lived in Chowpatty while we lived in Khar. अब हम बात करें इनके काम की, तो हम क्या देखते हैं कि कुमुदनी मैम अपने फैमिली के संग में बॉम्बे आ, रहती थी और बॉम्बे में ही इनका आफ्टर स्कूल इनका जो डांस प्रैक्टिस है वह होता था। अब कु, कुमुदनी के घर से लेके इनके गुरु के घर तक की ये अपनी दास्तां बताती है कि एक घंटा वहाँ पे मुझे रह के प्रैक्टिस करना पड़ता था, वापस क्राउडेड ट्रेन में घर आना पड़ता था। और कहाँ पे फर्स्ट डांस लेसन्स इनके कौन से गुरु से हुए थे? सुंदर प्रसाद इनके पहले गुरु के रूप में थे। और वो कहाँ पे रहते थे बच्चों? वो बॉम्बे में चौपाटी नाम की एक जगह है। चौपाटी से आपको खूब सारी समोसे, कचौली और वहाँ की जो भेल पूड़ी है वह याद आ रही होगी बच्चों, अगर आप वहाँ पे घूमे हुए हैं तो बॉम्बे में। तो इनके जो सुंदर प्रसाद गुरु हैं वो चौपाटी में रहते थे और कुमुदनी अपने पेरेंट्स के संग में बॉम्बे में खार नाम की जगह पे रहती थी। We took the train, then a bus and then walked, and the whole trip took roughly forty-five minutes each way. अब और आगे बता रही है अपने गुरु सुंदर प्रसाद के घर का रास्ता, तो हम क्या देखते हैं बच्चों कि सबसे पहले तो इनको ट्रेन पकड़नी पड़ती थी, ट्रेन से ये उतर के वापस बस लेते थे और बस से उतरने के बाद में भी इनको पैदल चलना पड़ता था। और पैदल चल के हम क्या देखते हैं, करीब करीब अगर एक साइड का रास्ता हम देखें तो पैंतालीस मिनट्स आना और पैंतालीस मिनट्स जाना, इतना इनका आने जाने का टाइम पीरियड प्लस इनका लर्निंग, डांस लर्निंग का टाइम पीरियड होता था। तो ये जो डांस लर्निंग का टाइम पीरियड है ये इनके लिए मस्ट हो जाता था। इसके अलावा हम क्या देखते हैं, interestingly it was the film industry that spurred my mother to enroll me in dance classes. अब स्पर्ड, स्पर्ड का मीन्स क्या होता है बच्चों? Encourage to work. हम क्या देखते हैं बच्चों, बॉम्बे में फिल्म इंडस्ट्री है और फिल्म इंडस्ट्री में अलग अलग तरह के डांसेस का भी परफॉर्मेंस किया जाता है। तो इनकी जो मदर है वो कहीं ना कहीं इंस्पायर हुई हुई थी फिल्म इंडस्ट्री से और इसीलिए इनकी मदर इनको एनकरेज करती रहती थी कि आप डांस क्लासेस ज्वाइन करिए। When I was seven, we went to see a movie starring Mumtaz Ali, father of the comedian Mahmood. जब ये मात्र कौन बच्चों, हमारी एसेस्ट कुमुदनी लखिया मैम, जब कुमुदनी लखिया मैम सिर्फ सात साल की थी तो वो बॉम्बे में फिल्म देखने गई थी जिसमें मुमताज़ अली ने रोल किया था। मुमताज़ अली कौन है बच्चों? वो महमूद जो कैरेक्टर है उनके फादर थे। Ali did a dance number in the film with which I became fascinated. यहाँ पे सबसे बड़ी बात है, सात साल की बच्ची जब मुमताज़ अली का परफॉर्मेंस देखती है डांस के अंदर तो वहाँ पे उनको बहुत अच्छा लगता है।
उनको उनका डांस परफॉर्मेंस एक अलग ही तरह का एनकरेजमेंट लेके आता है। When we arrived home, I began prancing around the house, imitating the film actor. And my mother, who was quietly watching, was the one who said, Kumudini, you are born to dance. अब देखिए इनके डांस की शुरुआत कैसे हुई। इनकी मदर ने किस चीज़ से इंस्पायर होके इनको ये कहा कि आप तो डांस के लिए ही आपका जन्म हुआ है। हुआ क्या, जब ये सात साल की बच्ची मुमताज़ अली का डांस देख के आती हैं तो जैसे ही ये घर पे आती हैं तो ये प्रेंसिंग करने लगती है। Prancing it means moving about with high steps, अकड़ अकड़ के पूरे घर में इधर से उधर इधर से उधर चल रही थी। और उसका रीज़न है कि वो फिल्म एक्टर की एक्टिंग कर रही थी, मुमताज़ अली सर की एक्टिंग कर रही थी। और उनकी जो मदर है वो क्वाइटली ऑब्जर्व कर रही है उन्हें। And that time her mother took a decision. और क्या कहती है इनकी mother, you are born to dance, आप डांस के लिए ही पैदा हुई हैं। बट हम क्या देखते हैं, on that time Kumudini ma'am didn't want to be a dancer. देखिए यहाँ पे ironically I have no recollection of this story, it was my mother who saw this innate ability in me. हम देखते हैं कि it's okay, dance देखा है उन्होंने वहाँ पे फिल्म में, तो फिल्म देखने से ही क्या डांस करना आ गया क्या? तो स्टार्टिंग में तो इनको कुछ भी ऐसा नहीं लगता कुमुदिनी मैम को that I will perform dance, लेकिन इनकी जो मदर है वो इनके कैलिबर को पहचान जाती है और मदर ने ही इनकी एबिलिटी की पहचान करी थी कि okay she will dance better. और यहाँ पे जो मदर का इंस्पिरेशन है वह काम आया। देखिए कैसे बच्चों, her belief was so strong that she went through the grueling exercise of taking me to dance class four days a week without complaint. Grueling, grueling means very tiring and long. हुआ क्या, जब मदर ने कुमुदिनी मैम का डांस परफॉर्मेंस का कैलिबर पहचान लिया तो उन्होंने ये विश्वास कर लिया कि ठीक है, ये जो बच्ची है बहुत अच्छा डांस परफॉर्म कर लेगी। और इसके लिए उन्होंने बहुत ही थका देने वाली एक्सरसाइजेज की। क्या एक्सरसाइज होती थी बच्चों, पूरे वीक में चार दिन इनको डांस के लिए जाना पड़ता था। हम देख चुके हैं एक साइडेड के लिए ट्रेन, बस, वॉकिंग करके forty five minutes one side each, तो उतना इनका डेली का फोर डेज का रन हो जाता था, जिसमें कि इनकी मदर के द्वारा इतना डिसिप्लिन रखा जाता था कि कभी गुरु को कोई प्रॉब्लम ही नहीं हुई कि आपकी बच्ची नहीं आ रही है, आपकी बच्ची परफॉर्म नहीं कर रही है, क्योंकि एक स्ट्रिक्ट मदर होना भी बहुत ज़रूरी है ताकि जो बच्चे हैं वो कंट्रोल में रहे।
However, my childhood education was composed of much more than just dance and academics. हम क्या देखते हैं, इनका जो बचपन है, कुमुदनी मेहता मैम अपने खुद की ऑटोबायोग्राफी के हिसाब से हमें बता रही है कि मेरा जो बचपन है वो सिर्फ और सिर्फ कहाँ कहाँ बीता, एकेडमीज में बीता डांसेस के लिए, और एजुकेशन का तो काम था ही, वह तो चल ही रहा था। I did not live in vacuum, मैं वैक्यूम में कभी भी नहीं रही, खाली बिल्कुल भी नहीं रही हूँ मैं। I was surrounded by life and learn many of my lessons there. आप खुद देखते हैं बच्चों कि अभी भी अगर आप टीवी देखते हैं, आप मूवीज़ देखते हैं, तो वहाँ पे भी तो चाइल्ड एक्टर्स होते हैं, एक्ट्रेसेस होती हैं। तो ये जो कलाकार होते हैं ये अपनी परफॉर्मेंस करते हैं, तो कहीं ना कहीं उनकी परफॉर्मेंस के लिए उनको एजुकेशन के संग संग प्रैक्टिस भी चाहिए, और वह जो प्रैक्टिस है वह उन्हें आगे निखार के ले जाती है। यहाँ पे भी यही हुआ, ये जो है पूरी लाइफ इनकी जो है वो घिरी रहती थी। इन्होंने कई सारे लेसन्स अपनी ज़िंदगी में सीखे थे, lessons that I still carry with me. ऐसे ऐसे लेसन्स इन्होंने अपनी ज़िंदगी में सीखे जो इनके आगे चलकर बहुत काम आते हैं। I grew up during a volatile era. Volatile era, it means that can change suddenly and unexpectedly. ऐसी ईरा में ये रही जहाँ पे कि अप्रत्याशित रूप से सब कुछ ही बदल जाता है। A time of war, India's independence movement compounded by World War Second, in which India played a role in military operations. अब देखिए ये जो टाइम बीइंग जो इनका स्ट्रगल चल रहा था, अपनी बचपन का स्ट्रगल चल रहा था, एडुकेशन विद डांस प्रैक्टिसेस, उसी समय और क्या क्या चल रहा था हमारे इंडिया के लेवल की बात करें, हमारे वर्ल्ड के लेवल के बच्चों बात करते हैं हम, तो हम क्या देखते हैं कि इंडिया जो है उस समय युद्ध में जूझ रहा था, इंडिपेंडेंस मूवमेंट चल रहा था। इंडिपेंडेंस मूवमेंट के साथ साथ हम क्या देखते हैं, सेकेंड वर्ल्ड वॉर का टाइम पीरियड भी चल रहा था, और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में हमारी जो इंडिया है उसने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था। इंडिया ने भी मिलिट्री ऑपरेशंस में अपनी भागीदारी निभाई थी। तो ये इनका जो बचपन है, स्टडीज़, डांस एंड उस टाइम की इनको बातें याद है कि अरे हमारे इंडिया इंडिपेंडेंस वॉर में था, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था, वो सराउंडिंग्स में किसी को अपना स्ट्रगल याद रखना बहुत ही इम्पोर्टेंट बात होती है। इनके फादर की अगर हम बात करते हैं बच्चों, तो हम क्या देखते हैं, इनके फादर घरेलू नहीं, घर पे बैठने वाले इंसान नहीं थे। That he will kept himself in a silent mode. हम क्या देखते हैं, my father being an engineer was called upon to build the cantonment areas first in Delhi, then in Naini and Allahabad. इनके फादर जो है वो एक बहुत अच्छे इंजीनियर थे और इंजीनियर होने की वजह से इनको क्या होता था, अलग अलग जगह जाकर काम करना पड़ता था। सबसे पहले इनके फादर दिल्ली गए, then after Naini, और नैनी के बाद में इलाहाबाद जाकर उन्होंने अलग अलग कंटेनमेंट बिल्डिंग्स की थी। In Delhi we were allotted a sprawling house on Hardinge Avenue, now Tilak Marg, with Liaquat Ali, later the Prime Minister of Pakistan, as our neighbour. अब यहाँ पे बॉम्बे में जो बच्ची स्टडी कर रही थी, डांस प्रैक्टिस कर रही थी, वह बच्ची अपने फादर के संग स्विच ऑफ हो जाती है दिल्ली के लिए। और दिल्ली के अगर इनके घर के आसपास की अगर हम सिचुएशंस देखते हैं तो हम क्या देखते हैं, दिल्ली में इनको स्प्रॉलिंग हाउस अलॉट हुआ था हार्डिंग एवेन्यू में, जिसको अब हम तिलक नगर मार्ग के नाम से, तिलक मार्ग नाम से जानते हैं। वहाँ पे लियाकत अली जो कि प्राइम मिनिस्टर बने थे पाकिस्तान के, वो इनके पड़ोसी रहे हुए हैं। नेबर, नेबर मीन्स पड़ोसी। Once his gardener caught me and my brother Suresh picking guavas from his tree. अब ये बचपन की अपनी बदमाशियों को भी हमारे संग शेयर कर रही हैं। जो लियाकत अली सर है, उन्होंने अपने घर में अमरूदों का बाग लगा रखा था और हमारी मैडम जो है लखिया मैम थोड़ा सा बचपना दिखाती है वहाँ पे। वो अपने ब्रदर सुरेश के संग क्या करती हैं, देखती हैं कि जो माली है, गार्डनर है, वह सो रहे हैं और वो पेड़ से फटाफट फटाफट अमरूद तोड़ने लग जाती है। आपको लग रहा होगा ना अमरूद तोड़ रही है, छुपके तोड़ रही है, तो जो गार्डनर है वो पनिश करेंगे इनको। लेकिन क्या पनिशमेंट मिल भी रहा है क्या, या फिर समथिंग अमेजिंग इनके लाइफ में हो रहा है? Let's read here. He grabbed us by the ear and presented us before the master for punishment. Gardener ने तो बच्चों पक्की प्लानिंग कर ली थी और उन्होंने क्या किया, इन दोनों बहन भाइयों को कान से पकड़ा और सीधा लेके चले गए किसके पास में, अपने मास्टर लियाकत अली सर के पास में लेके चले गए। देखिए देखिए इन बच्चों ने बदमाशी की है, देखिए इन बच्चों ने अमरूद तोड़े हैं हमारे पेड़ों के ऊपर से। बट लियाकत अली सर का रिएक्शन यहाँ पे टोटली डिफरेंट होता है। Let's read. Liaquat Ali not only let us keep the guavas but extended an open invitation to pick the fruits whenever we wished. यहाँ पे कुमुदनी लखिया मैम और उनके भाई सुरेश के लिए बहुत ही अमेजिंग बात हुई।
गए तो थे पनिशमेंट लेने as per gardeners views, but Liaquat Ali sir ने अपना एक अलग ही इमेज वहां पे परफॉर्म किया। उन्होंने क्या किया, बहुत सारे गुआवाज अमरूद उनको दिए ही दिए, साथ में उनको फ्री कर दिया कि whenever you wish to come to take guavas you will, we have no problem at all. और यहाँ पे इनको ये अपना नेबर बहुत अच्छा लगा बच्चों। However, this generous offer was accompanied by the Mali's face, which was so horrifying and revengeful that we never went near that garden again. अब ये तो थी मास्टर लियाकत अली सर की बात कि it's okay, you are totally free to come and take guavas whenever you wished. But हम क्या देखते हैं, कुमुदनी लखिया मैडम और उनके भाई सुरेश ने जैसे ही गार्डनर की तरफ अपनी नजर करी तो यहाँ पे तो अलग ही नज़ारा था। गार्डनर जो है वो उनको बहुत ही डरावने और बदला लेने वाली तरीके से घूर रहे थे। और फिर हम देखते हैं बचपन की जो कुमुदनी मैडम है और उनके भाई हैं, उनकी कभी हिम्मत ही नहीं हुई कि वो वापस उस गार्डन की तरफ जाएं, वापस गुआवाज का मज़ा लूट सके। एक खुद के हाथ से तोड़कर जो लूटने वाला मज़ा होता है उसकी बात इन्होंने बिल्कुल मन से निकाल दी थी। It was one of my first lessons in the games that politicians play. और यह इनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा लेसन था। कैसा लेसन था बच्चों? पॉलिटिशियंस, पॉलिटिशियन कौन है यहाँ पे? लियाकत अली सर, जो कि बाद में पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने थे। तो ये उनका गेम था एक्चुअल में। आपने तो पोलाइटली कह दिया, लियाकत अली जी ने तो पोलाइटली कह दिया, बट जो गार्डनर है उन्होंने स्ट्रिक्टली रिवेंजफुली ऐसे देखा कि बच्चों की वापस हिम्मत ही नहीं पड़ी। Father would now have to move to wherever army construction was required. और होता क्या है, जहाँ जहाँ पे आर्मी का कंस्ट्रक्शन वर्क चलता है, मरम्मत कार्य चलता है, वहाँ वहाँ आर्मी के संग इनके फादर को भी स्विच ऑफ होना पड़ता है। Therefore, when I was nine years old, the decision was made to send me to boarding school. और होता क्या है, तब घर में एक डिसीजन लिया जाता है, डिसीजन लिया जाता है कि भाई फादर को तो बार बार इधर उधर जाना पड़ता है अपनी जॉब के हिसाब से, तो क्यों ना कुमुदनी को बोर्डिंग हाउस में डाल दिया जाए। और बोर्डिंग स्कूल का इनका जो एक्सपीरियंस है वह इनके लिए एक अलग ही तरह का इंटरेस्ट लेके आता है, क्रेज लेके आता है। कोई भी बच्चा अपने घर से दूर जाने में, कई बच्चे तो कहते हैं मज़ा आ गया मम्मी पापा से दूर है। क्यों? क्योंकि इनकी मदर तो बहुत स्ट्रिक्ट थी।
Strict it means discipline होना चाहिए किसी भी काम को करने के प्रति, तो वह होना ही चाहिए। तो इनकी मदर का क्राइटेरिया बहुत अलग था बच्चों। It's okay, father जो है साइलेंट मोड पे रहते थे और फादर का साइलेंट मोड पे होना अपने आप में आ, मदर की तरफ से सहमति पत्र हो जाता था। और हम क्या देखते हैं, नौ साल की जो बच्ची है उसे बोर्डिंग स्कूल भेजने का डिसीजन ले लिया जाता है। तो क्या अब सिर्फ पढ़ाइयाँ ही होगी कुमुदनी मैडम की लाइफ में? तो क्या अब वो डांस नहीं करेंगी? आगे क्या होगा क्या नहीं होगा जानने के लिए बने रहिए बिंदु के साथ, पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें।